आज तोड़ना लाइव जूर रहे हैं बहुत ही इंपोर्टन स्टोडी में तोड़ना लाके आई हैं स्टोडी दी भी काल करांगे ते ओदे वेश थोड़ी जी अपा डीप डिसकेशन करांगे जो बहुत ही वदिया गैस्ट सादनाल जुरनगे पिछले हफते एक Human Rights Watch दी रिपोर्ट रिलीस हुई सी Human Rights Watch इंटरनाशनल ग्लोबल संस्था हैगी जो दुनिया दे वेच जिते भी Human Rights Violations होंदी हैं या Human Rights नो कोई खत्रा होंदा है ओस चीज नो इन्वेस्टिगेट कर दे हैं ओदे होते रिपोर्टिंग डेटा एनलिटिक्स कठे कर दे हैं ते कुछ solutions ओफर कर दे कि किस तरह इन चीजा नो पकरेक्ट कर सकदे हैं बड़ सब तो पहले उन्हादी अवेरनेस लैनी बहुत जुरूरी हुन दी है पिशले हफते हुमन राइट्स वाच दी रिपोर्ट ने सानू ए दस्या के कोवेड नाइटीन पैंडेमिक नू लैके दुनिया भर दी कुछ नैशनल गवर्मेंट्स दा जो रिस्पोंस रहा है ओदे वेच उन्हाने डिस्कावर कीता कि एक बहुत ही डिस्टर्बिंग ट्रेंड एक इंक्रीस इन दी अब्यूस अफ फ्री स्पीच वेखनों मिलिया कि दुनिया दे वेच अट लीस्ट असी गवर्मेंट्स असी कंट् किती जिना दे वेच अनफर्चनेटली इंडिया एक बहुत ही वड़े लेवल ते डिसकावर किता गया है इंडिया दे वेच इस्क्रीन ते वेख सकते हो नाके सिरफ वाइलेंस वेख्या गया सेक्यूरिटी फोर्स गवर्मेंट अफिशल्स वालों जिते फिजिकली जर्नल उननु गरफतार किता गया बेवजा वक वक तुसी कहलो पर्चे दर्ज किते गया एदे विच भी इंडिया दी ओ सी गी अनफुरुनली इंडिया प्रेजन सी गया एंडिया लास्ट पर नाद लीस्ट सेंसर्शिप सो कानूना नु लाके एक गैर कानूनी तरीके दे नाल ए टिकल्ट एक्सक्यूस करके रोकनी कोशिश किती गहीग हुन कोविट ता चलो पिछले साल तो वेखनू अनू मिल रहे हैंFi । बहुत एदिया लवल ते सानू वेखनू मिल रहते गया है। इस किसान मोर्चे दे वेच अनु आ旨ू नू जो आणिश अनू गोई न्यारा कि किसान ते किसाना दे सपोर्टर जादा तर शामिल हन एक ग्रूप ने बहुत वड़ा रोल प्ले कीता है ओ है कि स्टुडेंट अक्टिविस्ट लेकिन जिते स्टुडेंट अक्टिविस्ट दी गालां दी है इना नू कोविड करके किस तरह दी रिस्ट्रिक्शन दी लगाई खास करके जिते हाइर एजुकेशन इंस्टुशन दी गालां दी है कॉलेज़ युनिवर्सिटीज उना ते किस तरह दी पाप बंदियां लगाई हैं पिछले पूरे साल तो आप वेक सक्देयां कि एस चीज दे विच एक बहुत ही वड़ा अपवर्ड ट्रेंड रहा है बह ले पावे तुसी चंडीगर दी पंजाब युनिवर्सिटी वेकलो या दिली दी जे एन्यू वेकलो उना दे विच एक लहर रही है स्टुट अक्टिविजम दी पुलिटिकल प्रोटेस दी ते पिछले साल सिटिजनशिप अमेंडमेंट आक नू लाके जे एन्यू दे वि सब तो पहले सानों ये पुछना चाहिए है कि इंडिया दे विच जित्थे कोवेड नू लाके पाप बंदियां बड़ी तुसी कहलो एक डबल स्टैंडर्ड जा बनिया हुए है I mean मैं once again मैं खुद इंडिया तो होके आई है I was there डेड महीना में उत्थे सीगी मोचे दी कव अबरज ली मैं खोद अपने अखों वेख्या कि कोवेड दे टाइम कोवेड दी पीक सीजन दे विच आमीने वैक्सीन तो पहले दी गाला है वैक्सीन ता हुने रिलीस हुई है हुने एड मिनिस्टर शुरू हुई है उत्ते मैं जदो लो यह सी वैक्सीन नहीं रिलीस ते कुछ जादा ही हैवी तौर ते पापबंदिया लगाई गई हैं असी ओसी के कॉलिज इन उनिवर्सिटीज मैं खुद ओथे जाके स्टूरेंट्स नाल गाल की ती प्रफ्रेसरा नाल गाल की ती मैं खुद कॉलेज केमपसिस ते गई एंड मैं अपने अखो विख्या किस तरह दी रिस्ट्रिक्शिंस किस तरह दी शट्डाउंस खास करके कॉलेज केमपसिस ते इन फोर्स किते गई अंजर दी एक्स्क्यूस अव कोविड तो अज मैं अपने गैस्ट देनाल ते तौर देनाल इस चीज नो थोड़ा जा होर डिसकस करना चांदियां के क्यूं एक प्रफेसर फ्रम जे एन यू लेकिन अपना देनाल गल करांगे एक छोड़े जी ब्रेक तो इस बार ब्रेक तो बास आएदा स्वागत उसी वेक्रियो प्रोग्राम अजदा मुद्धा लाइव तो अरनल जुड़े आंते गल हो रही है एक रिसेंट रिपोर्ट हुमिन राइट्स वाच वलो जो सानु दस दिये के किस तना दुनिया भर वक वक गवर्मेंट्स ने कोविड नो लाके एक बहाने दे तौर ते फ्री स्पीच पब्लिक डेमेंस्ट्रेशन नो रोकन दी कोशिश किती इन कंट्रीज दे विच उनफॉटनेटली इंडिया एक बहुत वड़े लेवल ते मौझूद है और इंडिया कोई वधिया कंपनी दे विच भी नी हैगा जो वर्स्ट वाइलेशन है गी है मनद अब जित्थे सब तो जादा है वाइलेशन हुई हैं ओ कंट्रीज इंक्लू जो जो जॅनलिस्ट एम क्रिटिक्स जना जो गर्वर्मन धे खलाफ कुछ कहरेया उना थे वेखानु मिलेशन है नी बात फ़ेशन हम फिचली साल दीस इन आराट जी इंडिया विच कुछ एहों जी सट इंडिया थे विच एहों जीस इंस्तिशन हान जित्थे स्टूद एक पिछले साल दी सिटिजन अमेंडवेंशिप आक्ट नू लाके वक्वा कॉलेज कैंपसेज दे विच प्रोटेस हुई हैं या हुन किसान मोर्चे नू लाके किस तरह स्टुडेंस मोबिलाइज करन दी कोशिश करें ते किस तरह उना नू रोकिया जा रहे हैं उना दे कॉलेज अधिज वलनों एडे विच सारी कन्वरसेशन दे विच जवाल नाल नारू निरू दिल्ली दी जे नू एक बहुत ही वडे लेवल ते अपना रोल प्ले करी है जे नू दी हिस्ट्री है पुलिटिकल अक्तिविजम दी ते एस चीज दे विच सानू अज इस कन्वरसेशन द रिया है आन्मन इअपने ब्रोग्रम दे विच ल काल ने दार ने मिलें ला लै की जॉइं ज़िस जो मे जूएं वालक मी जू आप जोडि़ दिली आलड चेह दो इस प्रोफसर मश्म दे विच एपापार देविच मिले मिले तौरते बैके इंटर्वियू करें, बिकुज दिस थापिक, यह बहुत डूंगा टॉपिक है, तौर्ड़ा जो एक्सपिरियंस रहा है, खास करके JNU दे वेच तुसी वी तो वद साला, तो तेक परफेसर दे तौरते तुसी सिखा रहे हो, सब तो पहले, सर, तौर्ड़ा, I wanna ask you, किस तना दी, साथे व्यूर्स नो जेन यू बारे हम शोर पता हुएगा, बर जिना नो नहीं पता, तुसी साननो एक कॉंटेक्स दवो, कि JNU दी की हिस्टरी रही है, जित है student activism दी गालां दी है, protest दी गालां दी है? Thank you for asking me to come and speak. चंगा स्वाल तुसी पुछा है कि मैं JNU बारे पहले गाल करा, JNU, political activism ले नहीं, JNU, हिंदुस्तान दी intellectual leadership दे तोर दे, एक university institution मनने आ जानता है, जड़ा 1970s विच बनाया गया जिका, ते 1970s तो लेके हुन तक, वखरी वखरी fields विच, JNU, the students, JNU, the faculty ने अपनी एक पहचान ते, अपनी एक सोच देश नाल सांजी किती है, जिदे विच उनों मुल्क ने भी बहुत appreciate किता है, और इसता proof एए है कि, इविन BJP दी सरकार वेच, ए सरकार वेच चड़ी Ministry of Human Resource Development दी university दी ranking हों दी है, ओस दे विच लगातार फर्स्ट लीडिंग उनिवर्सटी दे तो और ते, जवाला नेर उनिवर्सटी आई है, जिदे विच टीचिंग लर्निंग दा एक खास experiment इंडिया विच किता गया सी, ट्रडिशनल उनिवर्सटी इस तो बहुत वखरा, जिदे विच टीचर टीच टीक्ट सुड़न दे विच बराब्रिदे महाल विच पढ़ान लिखाईडी गल हुए, जिदे विच calendar फैसले ने पढ़ा लिखांते, वे एक democratic structure टी टी तौर ती फैसले हुए, सब्सक्राव जिलावा, more applied disciplines, more interdisciplinarity, एदे बिच जड़े जिन्हों डिपार्टमेंट्स आम तोड़ते किया जानदा है थे centers ने, ते Center for Economics नहीं है, Center for Economic Studies and Planning है, यह Center for Regional Development है, यह Center for International Trade है, सो जड़े भी फील्ड तुसी चुनोंगे हो दे बिच वोदी applied या ओधे होर वक्रे एंगल तों, उस discipline नों, बाकी disciplines ना जोड़ रिया जा सकता है, ओधे teaching learning दा focus रहा है, यह University अपने आप विच एक खास experiment रही है, तो दुनिया विच भी यह पहचान है, तो मुल्क विच भी पहचान है, तो मैं अंडरलाइन करना चाहनदा है कि हुन भी, ए पुलिटिकल अक्टिविजम अक्टिविजम अच्युली तो उसी गाल कर रहे हो, वो बेसिकली ओथे जड़ी teaching learning दा प्रोसेस है, जिदे विच क्रिटिकल थॉट नों अप्रिशियेट किता जानदा है, और जद इस रजीम ने, इनादे नुमाइंदो ने, वाइस चांसलर ने, वो उनिवर्स्टी ता जड़ा है, वो नों ना मनन तो इंकार किता, वो इंसिटुशनल प्रोसेस नों बाइपास करन दी कोशिश किती, वो दी रिजिस्टेंस उनिवर्स्टी उभी है पिछले कई स ने, वे ताके स्टुदेंस ते टीचर्स दी ताल मेल हुए, बट रिसेंटली, विवर्स्टी पिछले साल नों वेखन नों मिले हैं, वो तो पहले जो एवाइस चांसलर दा रोल, कास करके मैं कवांगी, इस सरकार दे हैट, वाइस चांसलर दा रोल, जेन यूदे विच किस तरह एवाल्व होय है, किस तरह चेंज होय है, ते ओधा केंपिस, ते स्टुदेंस ते किस तरह दा इंपक्ट होय है, ओधे बारे थोड़ा जा होड़ दसो सानू, बिलकुल ठीक सवाल है, थोड़ा ते अच्छा सवाल है, मैंनो अपनी अगली कल करना मौका देंदा है, कि उनिवर्स्टी दे बारे एक खास कल और मैं जिकर करना चांदा सी, जोड़ी भी थोड़े सवाल ना, कि अथे जेड़ा एद्मीशन दा प्रोसेस है, ओधे विच एक बड़ा युनीक सिस्टम है, ओधे विच सिस्टम सीगा देप्रिवेशन पॉंट्स था, जेड़ा जिदे बिच ए अपरोच सिगी, कि जेड़ा स्टुडेंट पिछड़े एलाके तो आंता है, जिधे शिख्षादी फेसिलिटीज नहीं है, जिदे पेरेंट्स नूँ हाई स्कूल जानता मौका नहीं मिलिया, या जिदे पिंड बिच स्कूल नहीं है, ओधे एक मैथड एक क प्रिश्न पर ही चेज जाना है, और थे पहली चीज जिदे यदे वाइश चांसलर ने जॉइन किता है, तो आपर्ट फ्रॉज एवर्टन पार्ट जाना है, यह एक जिदे विच्ट एक एकनोमिक बैग्राउंड, सोशल बैगराउंड, जिदे लैंग्वेज ता प्रूफ है कि 70s तो लेके आज तक ये बैग्राउंड तो स्टूदेंट्स जड़े आ रहे ने, रिमोर्ट एरिया तो पिछड़े एरिया तो गरीब परिवारा तो सोचली मार्चलाइज ग्रुप्स तो और ता दलित मजदूर, फैमिलीस तो विमन ओ सारे जड़े उनादी पर्फॉर्मेंस करके ही असी फर्स्ट उनिवर्स्टी से गए ता मतलब एक कि वी वर दूइंग स्टूदेंट्स जड़े एह हो जे बैग्राउंड ते आंदेने ते आसी उन्होंनों फिर भी सिखान देने ते उन्हारी पर्फॉर्मेंस अच्छी होंदी एह जड़ा सिस्टम से का एड्मिशन दा खतम किता गया पहला ते सबसे पहली जड़ी चोट कह सकता है मैं उनिवर्स्टी दिस्ट्रक्शन हो एह किती ही दूज्या जड़ा फंडामें लोग ने जड़ा स्टूडेंट्स ने उत्यदे टीचर्स ने ते तुसे थोड़ा एज़ा लीडर वाइस चांसलर थोड़ा अपने आइडिया तुसी मिलके ओ आइडियाज दो इवाल्व करो उन्हां बारे डिसीशन लो ते इंप्लिमेंट करो दूजी जड़ी जड़ी ए अपनी अप्रोच इनिवर्स्टीच अपनाई ओ ए सिगी कि इना नू सब कुछ पताए कि उन्हाने की करना है ते किसे नो भी कंसल्ट करें दे प्रोसेस नू जड़ा इंसिट्यूशनल स्ट्रक्चर सी ते इन्फॉर्मल स्ट्रक्चर सी ओना नू खतम किता इना मतलब टीच ते इन्फूल स्ट्रक्चर सी ओना नू ए स्ट्रक्चर सी बॉत नू खतम किता इन जड़ जड़ मीटिंग बुलाई ते ओध विच इन्वाइट नू मिनी इन्वाइट नाल अपने मतलब टीचिशन लाया रादर दन अक्टुली जन्वन कंसल्टेशन करा इना इन्वीच क इस अपीन नी कह रहे हैं, this is a concrete situation because if you look at the number of high court cases that have been filed against, you know, we've gone to the court पिछले पांच साला वेच, उन्हें दिल्ली दा high court दा सारा record तोड़ देता है, क्योंकि एन्ने court cases कदी university दे court विच गए नहीं, the reason ऐसी हिगा कि किसे दी भी voice जड़ा institutional structure है, वो नहीं मन्जूर सीगी, So, कदी academic council member court जा रहे हैं, कदी board of studies member court जा रहे हैं, कदी individual faculty court जा रहे हैं, कदी student court जा रहे हैं, and this is an objective fact, it is not something that is my political opinion vis-a-vis, you know, opinion that I differ with, so, एक इन्हें इन्हें कि जड़ा decision making structure सी का university दा, ओनो completely destroy किता गया, एक second approach सीगी governance सी जड़ी मैं कह सकता है, So, पहली सीगी की, और एदा, sorry, on the first point में ये भी कहना चांदा है कि जड़ा deprivation points खतम किते गए, जड़ा admission criteria नो अल्टर किता गए, ओदा proof हैगा, कि ज़े तुसी admissions ती analysis कर दे, तो ओदे विच, there is a huge shortfall of students coming from marginal social and economic backgrounds. So, the concrete असर होया, असर होया कि उनिवस्टी दा, जड़ा student intake दा character है, वो देविच fundamental change आया, वो देविच, जड़े हिंदुस्तान दे, गरीब तपकेया तो, deprived sections तो, जड़े लेह knowledge दा एक खास मतलब है, जड़ा लिखान दा एक खास मतलब है, और वो मतलब ए है कि एह हो जी देवर्स थारज़ीनानु लोड है, उनाथ हेक, जड़ी सामाज हो जखान दा इदरbelा, जड़े कउन सब्सक्ना एक आःग साफ मतलब है, और जड़ी सिर्वेहac शेय कर रहे है तो उस प्रोसेस भूरोक कर वास्ते, मैंनु ए मेरी ए समाझ जा है, कि ए में हुन उन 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 पीनियन दे रहा है, कि अग जा तुसी मैंनु अगला सवाल पुच्छा कि वाइड दे दे दू ए? And I think the idea we have to find it is to alter to the content of education, the content of knowledge, and ultimately the content of policy discourse in this country. So there is a linkage here of what was being done in the university. Sir, I want to transition now into, कि किस तरह जो, specifically ए वाइस चांसलर, ए जो recent trend रहा है, पिछले पंच के साला तौपा गाल कर रहे हैं हून, किस तरह ए उनिवर्सटी दे कुछ फंडमेंटल्स नू अल्टर कर रहे हैं, पामियों स्टुट बॉडी नू लाएके, अड्मिशन नू लाएके, पॉलिस नू लाएके, कुरिकिल्म नू लाएके, बना वनना वना खुम बाक तो अड़िसम साइड, ए थे सान एक छोटी जी ब्रेक ली रुखना पहरे, तुसी कितना जाओ, परफेसर अतल सूध दली दे जे एन यू तो सार नाल जुडएं, तुसी भी जुड़े रहे हैं, ब्रेक हो रही है कि केस तरह इंडिया दे विच, फ्री स्पीच, पबिक डिमन्स्ट्रेशन नू एक बहुत वड़ चर के सप्रेस किता जा रहा है, खास करके कोवेड नू एक बहान ना बना के, बट इस चीज दा मैं कवांगी, एक किसम दा सब तो ज्यादा सानू एफेक्ट, कॉल सूद देनाल, Professor सूद इगभरी फिर तोर अप्रोड़ देविच स्वागत, thank you so much for walking us through a little bit कि किस तना दी जे नुदी हिस्तरी रही है, की उना दे बिस्पल दे प्रिंसिपल्स रहे, what makes them a leader, an intellectual leader, ना के सरफ इंडिया देविच, as an institution, but worldwide. But now let's talk a little bit about some of this activism, right? So, you know, पिशले साल बहुत कुन्टरवर्शल, Citizenship Amendment Act, CAA, गवर्मेंट बनों पास किता गया, गवर्मेंट बनों ओसे चीज नू जदो उना ने लांच किता पके सक्देया, ओदे खिलाफ बहुत, you know, ओवाजा उथिया, बहुत लोका ने अपनी देंस्टर पिशले साल, खास करके February देविच, कोवर्ट तो पहले, किस तरना दर रिस्पॉंस इगा? मैं एक सिक में ठोड़ लवांगा, कि जो में जड़ी मैं पहले गल किती सी ब्रेक तो पहले, ओओ, I want to underline, कि जड़ा एक्ट है, ओओ पार्लेमेंट तो बनिया है, so basically, इंडियन पार्लेमेंट टी जड़ी इमाजिनेशन है, about an higher educational institution and a specific institution like जड़ी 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 ल है, हाई एक आस्पेक्ट आगा, कि ऑड़ा जड़ी हो इसच करने लगे है, इसकर के नवेंट टे लिए मीनेनट टी जड़ी जड़ा है, कि जड़ी इन ठोलु कर तो पहले है, तो जड़ी जड़ी कर ते में जा पार्लों कदा क्मेंट करणे है, फाली जड़ी जड़ी जड काली ही वाई चंसलर ने एक पुलिक इंट्विव दिता है, I wish you could have downloaded it and played it today where he says that you know there are teachers on the campus who are basically discrediting the university because they are talking negative things about the university and I want to underline in your program that it's not about negative or positive, it's about a national mandate. एक उनिवस्टी नो एक खास तरीके नल पार्लेमेंट ने एंडियादी पार्लेमेंट ने समझया, वेक्खया तो तो नियम बना है, तो ओपार्लेमेंट दे एक ने उना दू खिलाफ ओवपरीत ओपोजट उन्नो डिस्ट्रॉई करके उनिवस्टी नो रान किती जा रही है, वो जो इमाजिनेशन है, वो जो चेंज किती जा रही है, वो दे सवाल खड़ा करना, कि उनिवस्टी नो बनाम करके नहीं, बल्के उनो वापुस लान दी कोशिश है. Sir, I have to ask here, I mean, before I get back to my question, government नो या Parliament नो JNU तो किसी किसम दा खत्रा है कि उस तरह दी Acts पास करें, I mean, what is the reason for this, if there's a simple answer here? Yeah, simple answer. See, I mean, when you talked about COVID and, you know, how COVID has, you know, impacted human rights, I think there is a continuity here. So, there is, you know, reworking of the nature of governance and the nature of democracy in this country. And therefore, given those aspects, that it's not particularly JNU, I would say it's actually to do with any educational institution. कोई भी है जड़ा सवाल खड़े कर रहा है, जड़ा सवाल पुछ रहा है, ओ पामें इखाली JNU नाल भी होया, हो हैदरबाद नाल भी होया, ओ जादवपूर नाल भी होया, ओ होर उनिवस्टीज नाल भी होया, बिहार दी उनिवस्टीज नाल भी होया, महातमा गांधी उनिवस्टीज नालोया, ओना दे या दे नुमाइं दे, या उनादे स्टूडेंट्स, या उनादे टीचर्स, जो भी उत्थे बैठे सिगे, ओ जो भी कोई भी कृटिकल सवाल पुछ दे, इवन इंसिटूट सो मैनेजमेंट तुसी रीसेंटली देख्योगी कॉंट्रोवर्सी हो रही है उते आयम एम्दाबाद देवारे क्या जा रहा है कि जड़ी उते पीच्टी डिशिटेशन अप्रूव होई है वो अप्रूवल ते प्रॉसेस विच पुलिटिकल पार्टीज नो जिंज थीसिस लिखन वाले ने थे एक्जैमिनर ने करेक्टराइज किता है ओदे बारे नाव सवाल खड़े किते जारे है कि यह उना ते कुल राइट निगी ते गुजरात विच एक गाल हो रही है और यह UGC भी एक सर्कुलर लाइसी फिर उनने उत्ते स्लोडाउन कर लिया कि केड़े टॉपिक ते तुसी रिसर्च करनी है यह भी सरकार दस्तेगी पूरा एक टेंप टैगा की जेड़ी गलबात युणिवरस्टी चो रही है और उग उनिवरस्टी गलबात समाज तो आरा रहा था तुसी सी यह दा सवाल कहरे हो तुसी आज किसानी अंदोलन दी गाल करना चाहरे हो वो सारी जेड़ी गला ने वो समाज ते यह जड़ा knowledge production हो रहा है, वो समाज दे वक्रे वक्रे वर्गानु त्यांच रखके, उनना दे जरुवतानु लेके, उनना दे vantage point तो जहना है, उनना तो गलबात हो रही है। प्लस, वो अलाइव है गे, as citizens, they are also engaging with the state, so for multiple reasons, कोई भी university भी the student body, teacher's body, या community जड़िया है, कि वो actively अपनी country नाल, अपनी nation building दे process नाल, अपनी democratic process नाल, actively engage हों दी है, वो ही JNU रवाया रहा है, वोदे students engage किते हैं, CA protest नो भी लेके जड़ा तुसी सवाल उच्छा है, JNU students particularly कोई individually या exceptionally होदे चिन्वाल नहीं सेगे, ओदे भी जिंज भारत दे, बाकी लोग, इस मोलकी दे लोग इन्वाल सेगे, तुस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट कोई लोग ओistlesि इस जड़ा टुनिए ऐसंपकिं लोग, तुस्तुनुन वाट्की भी लोग, सुछ भी रॉथा तुस्ट्ट्ट्टू लोग। बहुत मेजर सिरोना दे इंजरी हुई ते साधी सारी कारां ते सानु फिजिकली किता गया ते इंटिमिडेट किता गया से सारी तब कुछ तोड़या गया उनिवरस्टी जो स्टूडेंट्स दो बहुत मारया गया एक पूरा थरीका हैगा कि पहले इंस्टूशनल स्ट्रक्चर भी जेंज करो ओदे विच फिर जे लोग की सवाल करने उनना दो नेम कॉलिंग करो ओदे इलावा उननों इंटिमिडेट करो उननों थ्रेटिन करो बेसिकली जड़ा तुसी हुमन राइट्स दी गाल कर रहे हो व पूदे विच पूदे विच कोई बाई घुडे जड़े साड़े ने बाहर दे बच्चे पढ़ रहे ने उननिवरस्टी से कि यह एग्डे have no future. Because the labor market is not showing any potential to give them a promise of a good job. Forget a good job of any job of any kind. And so the labor market is really squeezed. खाली मजदूर वर्ग लेनी पड़े लिक्षा वास्ते भी. Labor market विच एक बहुत बड़ा स्क्वीज आया है. आज उनिवर्स्टियां विच कोई regular jobs नहीं है, contractual jobs थे, jobs बहुत काट निकल रही हैं, जड़ी निकल रही हैं, ओ इनने transparent processes तो हर थांते हो नहीं रही हैं, ओ अप्रूफ वन सगें देखो, high courts विच किलना litigation है, GNU दे appointment processes नहीं लेकर, जड़ा में गल कह रहे हैं कि सारी चीज मिला के, उनिवर्स्टी जथे यूद हैगा, एक एह वजया platform बन दा है, ज़ो life तोरते हैं, नेशन दे, नेशन बिल्डिंग दे process नहीं, democratic process नहीं, उससे तोरते GNU दे students ने, GNU ने teachers ने respond किता है, पामें वो C&U है, चाबे किसानी आंदोला दोला कि, पर COVID दे दुरान एक खास गले हुई है कि educational institutions विच एक पॉसिबिलिटी खतम हो जाए, मैं नू लग दा है, किते ना किते, एक element, not the all element, I mean, this pandemic is exceptional, it poses great challenges, it required कि infrastructure नो नए तरीके नल सोचा जाए, ज़री density of students ने उन्हों उते बारे तियारी किती जाए, ओ सारी तियारी ना school education दे लेवल ते बहुत बड़ी तोड़ते हुई है, यह मैं compare कराँ school दे college universities दू, different tiers of education, which school level दे फिर भी थोड़ी बात गलबात हुई, पर when it comes to higher education, कोई गलबात ही नहीं हुई है, education नो, educational infrastructure नो नए तरीके नाल organize करन ले, कोई सरकार दी policy नहीं आई है, कोई university दी policy नहीं आई है, कि जेड़े students दू, online access which challenges आन देने, जिनना दी कोई infrastructure नहीं है, जिनना दी कोई capacity नहीं है, चीजां का एक लैप्टॉप या फोन या internet connection दी, कोई सरकार दा program नहीं है, university जेड़े नहीं दा कोई program नहीं है, कि वो शिक्षान नहीं एक्सेस का सकता है, लाइडरी इस दी कैपासिटी इंप्रॉप किती जेए कि online होई, nothing has been done, so status quo in infrastructure, pandemic given, what is the solution, politically it is inconvenient, so keep the universities closed. And this is at a time, sir, जड़ो सधी मुलाकात होई सी दिली दे विच, ओस वेले, मैं दर्शकन होई पहले दासरी सी, के, you know, it seemed for the most part, life and business as usual, most चीजां दिली दे विच ओस सवेले खुलिया सी गिया, पावे हों, metro होई, malls होन, businesses होन, but the college campuses weren't. Once again, why do you think के ऐ दिस्टिंशन क्यों रखी गई सी, because you're right, COVID is a very unique, very challenging pandemic, but then ओचीज अक्रॉस दे बोर होनी चाहिए दिया, right? तो आड़े के आज, academic institutions नो क्यों जादा restrictions imposed किती हैं गई versus the rest of society? यह थे policy makers यह दा final answer दे सकनें, पर मेरा जड़ाए, I mean, the way I connect the dots, so to say, वो यह यह क्या कि एक ते higher education विच पब्लिक इन्वेस्टमेंट करन दा इरादा नही है, higher पब खास और थे, क्योंकि जा ते new education policy आई है, ओदे विच पब्लिक इन्सिटुशन नो अंडर्माइन करन दी एक पूरी सोच रही है, so एक पास से तुसी budgets वेच, infrastructure development, which provisioning of education, वेच जेडी COVID यह COVID ते ताइप जी जड़ा future आना है, ओदे ले जड़ी education दी तैयारी करन दी लोड है, ओदे ले कोई intent नहीं है, because that is not your policy choice. You believe that the private sector can easily, not only compensate, but increase the chances of, for Indian students and Indian population. So, इस करके, एक ते public investment in education करन दा, कोई orientation नहीं है. दुजी सब्गाल है कि जड़ा जो बाकी चीज़ां ते policy बन रही, चाहे agriculture दे laws होन, चाहे labor दे laws होन, जड़ा even education policy है, ओदे विच कोई consultative process, कोई stakeholders नाल कल बात, long time तक systematic तॉरत है, universities विच debate, एह हो जया कोई process नहीं है. जए माना मोटा process हैगा भी, ते, on the face of it, it looks very managed. It is not like really an open dialogue, conversation and a consultation. ते जए एह हो जया, ओदे विच भी universities दिक्कत करती हैं, ते तुजी नूँ, colleges नूँ खोल दे हो, ते फिर विच्वाल करती हैं. ते, इस करके तुसी probably, you know, you don't want to be. So, you want to alter the policy, you want to alter the mandate of education, you want to alter the mandate of overall governance रुरिमबक in this country, तो नूँ लगदा है कि democratically, हाल युनिवर्सटी विच student भी participate करन, teacher भी करन, तो नूँ मन्सूर नहीं है. तो नूँ लगदा है, top-down approach होनी चाहिए है. Given these multiple facts, you know, once again, there's a really, एक बहुत ही फैमस सेंग है कि Winston Churchill, Prime Minister of England during World War II, said that never waste a good crisis, never let a good crisis go to waste. तो नूँ लगदा है कि COVID, I mean, definitely a crisis, नूँ एक ऑपर्टुनिटी दे तॉर ते स्तमाल किता गया है, खास कर कि जिते free speech, public demonstrations दी गालान दी, अगर आज दी डेट किसान अंदोलंदी भी गाल कर लिये, एदे विच तॉर्डा की क्याल, any connection there? Yes, well, I mean, Noemi Klein has a lot of work on saying how disaster is an opportunity, systematic work is there in the literature to look at how disasters has been used as a major occasion, as a major platform to alter, you know, the approach, whether towards economy, towards society, towards policy, towards, you know, building or bringing about the change. So, मैंनों लगदा है, पर एदी continuity भी underline करनी लोड है. मतलब COVID एक मौका दे रहे है, लेकिन past विच भी ऐचीजा हो रही है, आजी किया, ते future विच भी होन गया, ते एनों फेसिलिटेट किता गया है, हिंदूस्तान विच 2005 दे Disaster Act दे framework विच. जिरह 2005 दे Disaster Act है, वो एक्चुली उदे एक स्टेट दूपावर दिन्दा है, कि की ओ कर सकता है, की नहीं कर सकता है, दिसास्टर नूँ डील करने लेकिन वो स्टेट दू रिस्पॉंसिबल्टी भी दिन्दा है. वो कहन दा है कि स्टेट केड़े केड़े दिसास्टर अक्ट दा पार्शल इस्तेमाल हो रहा है, ज़िए जिन्हों तुसी अपर्चुनिटी ते को तो और ते कह रहे है, कि स्टेट अपनी पावर यूज कर रही है, लेकिन अपनी रिस्पॉंसिबिल्टी जेरे स्केल ते करनी चाहिए है, इन तुस अपर्विजनिंगा फूर इन तुस अपर्वजनिगों उ सब्राइब वर्कॉंस, इन तो प्रविजनिगों ती नहीं हो रहे है, तो मैंनों लगदा है कि जे इस्टेंट इस्टेंट यूजकिष्ट, to bring about a change in a policy orientation जिरी continuity है वो COVID नी लाया policy change वो policy change desired सिगा पहले भी higher education प्राइटाइज करना चांदे हो पहले भी करना चांदे सि disaster ने उनु फेसिलिटे करता खेती दे मिच तुसी corporate नु खेती handover करना चांदे हो पहले भी attempt करना है सि COVID दा मौका आया लेबर दे राइट नु खतम करना चांदे सि so everywhere you can apply the same model so this is used as an opportunity to push through to ramp through an agenda which the state wants to do you know last but not least Professor Soodh I have to ask मिनु थे पुछना पहरे है तुसी ता वी तो वाद सालना तो जे नु दे विच एक professor दे तोर ते जुडे होयो you know these are definitely unprecedented times pandemic दे तौरते लालो public unrest दे तौरते लालो या इस किसान मोर्चन उलाके लालो what do you see as the future of the university you think के जो जे नु दे लेज़ी रही है इनने डेके जे जे ने सालां दी do you think ओ परसर्विर करूगी ओ सर्वाइव करूगी all of these tumultuous you know events or you think के JNU and these prestigious जो higher education institutions है की इंडिया दी ओ irreversibly change हो जानगी negatively impact हो जानगी इस time तो बाद well I am an optimist and I think that जड़ी लोका दी voice है जड़ी लोका दा collective wisdom है ओ institution नो भी ते nation भी right direction विच ले जाएगा ओदे बिच सिर्फ अनी लोड है की जड़ा लोका दा collective wisdom है ओ collective wisdom consolidate होना चाहिदा है ओदे वेच restrictions जिननी minimum लगण ओदे वेच लोका दे अधिकार लोका दो गल बात करन दी थाँ ओ space उनननों मिलनी चाहिदी है और जो collective wisdom जिस दिशाच ले जाएगा university नो the nation नो I think that will be for collective good only but I think the processes of democratic participation the processes of rights of people to have a free fair conversation तुसी देखो कि किनने यांग बंदे आनों जड़ियसी गल नहीं कर सक्के हैं कि किनने यांग खास तर से विमेन नों ऐस वेले जेल विच बंद किता गया है without really any substantial charges repeatedly the you know I'm sure you must have reported this so ऐस वेले ये जड़े सवाल खड़े कर रहे ने और खास तर से I would underline women who are you know young women who are raising questions and who are very very brave in asking these difficult questions in these difficult times state उना ते बहत बड़े तौर ते उना तो अटाक कर रहे है उनानूं अंदर बंद कर अंदी कोशिश कर रहे है ते एक पासे जड़े काई ज़े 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 से state है और तानूं परिवार ते बेटी ते सारा कुछ पर ओ सारा सिर्फ चुछ वासते है because the state has understood that the biggest challenge that it is facing is it is facing from these young women who are brave, who are critical of this regime and I think the future and the future lies with them so they will take this country and they will take this university to a better place Professor Atul Soodh from JNU, Jawala Nehru University thank you so much for joining us and for being an optimist and I really appreciate what you said about the young women and they will definitely persevere once again thank you so much for your time sir stay safe thanks sir no problem इते एक चुटी ब्रेक लिरी रुखने हैं तुसी कितना जाओं मिल देया ब्रेक तुस पार ब्रेक तुस बार सारा स्वागत जान्दे आन्दे मैं सिर्फ एही कहना चान्दी है जिते human rights watch जो के एक worldwide global संस्ता हैगी जो human rights the violations नू वेख दी investigate कर दी होना record राख दी है दुनिया भर दे विच अज उना ने इंडिया नू एक एस company दे विच शामिल किता है जिते they are one of the worst offenders अपा कह सकने है of human rights violations कास करे कोवेड नू एक बहाना बना के कोवेड एक बहुत सीरियस महामारी नहीं हैगी बट कोवेड दे विच तुसी लोका नू peaceful demonstrations करन तो रोक रहे हो या अपनी अवास चुकन तो रोक रहे हो free speech नू रोक रहे हो ओ चीज बिलकुल गलत है ते जिस तरह परफेसर अतल सूदने सानू या इंडिया दे विच किस तरह ये चीज प्ले आउट हो रहे है खासरे college campuses दे विच ए सिरफ एक isolated incident नहीं हैगा ना के सिरफ COVID दे विच वेकर नू मिल रहा है कि ए जो higher education institutions हान उना दे विच किस तरह दे changes पामे ओ free speech, demonstrations, public student activism नू लेके होए या institution दे पूरे framework नू चेंज करन दी गाल होए एक बहुत ही वड़े लेवल ते हो रही है एक strategic लेवल ते हो रही है बट साड़ी hope सिरफ एही हैगी कि तुसी ये देखो कि खत्रा कितों मिसूस हो रहा है पामे उस सरकार दी गाल होए पामे उस जो लीडर्स हान जिनननू institutions विच वाइस चांसलर बना के रख्या होए उनननू खत्रा महसूस हो रहा है educated, strong औरतां तो young women who are educated जो अपनी आवाज चुकरी है जो अपनी आवाज चुकरी है सानू विक्ष नू मिल रहा है जो किस तरह उनननू फड़फड के जेल च पा रहे है अगर अपन नो दीब कौर दी गाल करिये अपन दिशारवी दी गाल करिये नो दीब कौर 25 साल न दी दिशारवी 21 years old कोई उनना दे खिलाफ तुसी कहलो सबूत नी लिख लिया जो पर्चे उनना दे खिलाफ दर्ज किते गई उनना दे विच भी कोई सब्सेंस नी सी की बट दिस इस अ गुड थिंग ए जी सानू वेह के सानू होपफुल मेसूस होना चाहिदा है कि ए जो औरता है कि अगर ए इंडिया सब्सक्ते खते बोली कोई सब्सक्रांड इची डिस अ गुड नी प्रोग्म मोगा में पर्चेम चाहिए झाल, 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 झाल